तो मेरा नाम है आयुष कुमार और आप देख रहे हैं Mechanical Advisor. तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं second law of thermodynamics. Okay, तो जैसा कि हमने जीरोथ लॉ ऑफ thermodynamics देखा, फ़र्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics देखा, वैसे ही second law of thermodynamics भी हमको पढ़ना होता है थर्मोडायनेमिक्स सब्जेक्ट में। तो यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो आप यहाँ पर इसके दो स्टेटमेंट्स हैं। केल्विन ने एक स्टेटमेंट दिया था अपना और Clausius ने अलग अपना स्टेटमेंट दिया था। दोनों के अलग अलग यूजेज भी हैं हमारे एप्लीकेशन में हम लोग लाते हैं, तो इनको दोनों को डिस्कस करेंगे। आप लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट लॉ था वो हमारा बताता था, फर्स्ट लॉ क्या बताता था, वो बताता था एनर्जी कंजर्वेशन को। क्या बताता था? एनर्जी कंजर्वेशन को, कंजर्वेशन बताता था सिंपली। ओके, फर्स्ट लॉ हमारा क्या बताता था? एनर्जी कंजर्वेशन। ओके, कि किसी भी सिस्टम में एनर्जी हमारी कंजर्व्ड रहेगी। वो कोई डायरेक्शन नहीं बताता था पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए कि किस डायरेक्शन में चले या ना चले। ओके, तो अब ये जो सेकंड लॉ होता है ये हमारा बताता है क्या, डायरेक्शन को भी बताता है प्रोसेस की कि किस डायरेक्शन में हमारा एनर्जी फ्लो हो सकती है, और किसकी हेल्प से बता पाता है, with the help of concept of entropy. Entropy के कॉन्सेप्ट से ये बताता है कि हमको किस डायरेक्शन में एनर्जी का फ्लो होगा। ओके, तो ये डिफरेंस है, बेसिक डिफरेंस है फर्स्ट लॉ एंड thermodynamics में and second law of thermodynamics में। ओके, और तो इसको हम लोग सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics को क्वांटिटेटिव लॉ इसीलिए बोलते हैं, क्वांटिटेटिव लॉ बोलते हैं, क्वांटिटेटिव लॉ या फिर डायरेक्शनल लॉ बोलते हैं। ठीक है, डायरेक्शनल लॉ बोलते हैं। ठीक, ओके, तो प्लैंक ने क्या कहा था, it is impossible to construct a device which produce the work while exchanging the heat with the single reservoir. Single reservoir से हम लोग रिजर्वायर है और यहाँ पर हमको यहाँ से जो हमने हीट दी वो वर्क आउटपुट में हमको हंड्रेड परसेंट नहीं मिल सकती, ये इम्पॉसिबल है, ऐसा करना इम्पॉसिबल है। हंड्रेड परसेंट अगर हम लोग ले रहे हैं ये इम्पॉसिबल है, ऐसी डिवाइस बनाना इम्पॉसिबल है, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कुछ ना कुछ हीट रिजेक्शन होगा इन रियल लाइफ। तो इसी डिवाइस को हम लोग पीएमएम क्या बोल देते हैं, पीएमएम सेकेंड मीन्स क्या, perpetual motion machine of second kind. Okay, तो ये क्या हो जाती है, पीएमएम सेकेंड। ठीक है, तो एक बार फिर से मैं समराइज कर देता हूँ। Kelvin Plank ने बताया था कि ऐसी डिवाइस बनाना इम्पॉसिबल है जो कि हीट को पूरी तरीके से वर्क में कन्वर्ट कर दे। ओके, heat transfer को हमारे वर्क में कन्वर्ट कर दे, केवल एक सिंगल रिजर्वायर से हम हीट लेके वर्क में नहीं कन्वर्ट कर सकते, ऐसा इम्पॉसिबल है। ठीक है, इसी को हम लोग पीएमएम सेकेंड बोलते हैं। ठीक, जैसा कि यहाँ पर अगर हम देखें इसको पीएमएम सेकेंड कहते हैं। तो अब ये थर्मल रिजर्वायर है। ठीक है, तो यहाँ पर हीट आई और वर्क में ट्रांसमिट हो गई। तो इफिशियंसी क्या है, आउटपुट ओवर इनपुट हो गया। तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, वर्क अपॉन क्यू हमने सप्लाई किया जो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। यहाँ पे ऐसा इम्पॉसिबल है कि हंड्रेड परसेंट इफिशियंसी हो किसी भी सिस्टम की, ठीक है। तो यहाँ पर ये था बेसिक मीनिंग। तो इसी कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए हमने heat engine को डेवलप किया। क्या किया, heat engine को डेवलप कर लिया। उसमें क्या होता है कि वो दो टेम्परेचर होते हैं जहाँ पर T one less than T two है, ओके। दो टेम्परेचर reservoir होते हैं, टेम्परेचर सोर्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हम लोग सप्लाई करते हैं, यहाँ पर heat engine है लगा दिए, दो reservoir से कनेक्ट कर देते हैं टेम्परेचर reservoir से। यहाँ का टेम्परेचर कम है in comparison to temperature T one, okay. और तो यहाँ से क्यू वन सप्लाई किया हम, तो हीट सप्लाई किए तो कुछ ना कुछ वर्क मिलेगा हमको। क्या मिलेगा, वर्क, और कुछ ना कुछ हीट रिजेक्ट हो जाएगी, ठीक है। कुछ वर्क में चली जाएगी, कुछ ना कुछ हीट रिजर्व रिजेक्ट होगी टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से, ओके। तो यहाँ पर अगर हम इसकी इफिशियंसी निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा, heat engine की इफिशियंसी तो क्या हो जाएगा, आउटपुट ओवर इनपुट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर heat engine की इफिशियंसी अगर हम लोग निकालते हैं तो ये आ जाएगी क्या, वर्क होगा आउटपुट में हमारा, तो वर्क क्या होगा, simply Q one minus Q two जो रिजेक्ट हुई है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, Q one minus Q two value रख दो वर्क की, और सप्लाई हमने किया है क्यू वन, तो यहाँ पर इफिशियंसी ऑफ heat engine ये आ जाएगी, ठीक है। तो ये heat engine किसके बेसिस पे चलता है, Kelvin Planck के स्टेटमेंट के, ओके। एंड इसको हम लोग रियल लाइफ में यूज भी करते हैं, ठीक। अब Clausius statement क्या कहते हैं, तो यहाँ पर इन्होंने बताया कि it is impossible to transfer the heat from lower temperature to the higher temperature source. Lower temperature source से हायर टेम्परेचर सोर्स में हीट को ट्रांसमिट करना इम्पॉसिबल है विदाउट एनी एक्सटर्नल वर्क। किसी हम जब तक एक्सटर्नल वर्क नहीं देंगे तब तक हम लोग हीट को लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पे नहीं ट्रांसमिट कर सकते। जैसे कि यहाँ पर टी वन सपोज करो ग्रेटर देन टी टू है, यहाँ पर T one is greater than T two, okay, sorry T two is greater than T one, okay. तो यहाँ पर यहाँ का हायर टेम्परेचर है और यहाँ का लोअर टेम्परेचर है, क्या है, लोअर लोअर है। तो यहाँ से अगर हम हीट को ट्रांसमिट करें यहाँ के लिए, तो यहाँ पर Q1 है और Q2 के लिए, तो क्या होगा, ये इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है।
इम्पॉसिबल है। ओके, ये इम्पॉसिबल है, ठीक है, बिना एक्सटर्नल वर्क के, जब तक हम वर्क नहीं देंगे तब तक नहीं ट्रांसमिट कर सकते हैं, ये Clausius स्टेटमेंट ने बताया। अगर हम इसमें वर्क सप्लाई लगा देते हैं, सपोज करो इसको आप मॉडिफाई करके ऐसा बना देते हैं जैसे कि हमने इस स्टेटमेंट को यूज करते हुए heat engine बनाया था, इसी तरीके से यहाँ पर हम लोग एक रिजर्वायर यहाँ पर है और एक दूसरा थर्मल रिजर्वायर यहाँ पर, टी वन यहाँ लोअर टेम्परेचर और यहाँ टी टू हायर टेम्परेचर है। अगर हम इसमें एक्सटर्नल वर्क दे दिए तो हीट को सप्लाई कर सकेंगे ईजिली, वन से टू की तरफ सप्लाई कर सकेंगे। तो यही हमारा क्या बन जाता है, रेफ्रिजरेटर, रेफ्रि रेफ्रिजरेटर बन जाता है या फिर बन जाता है heat pump. Okay, heat pump. तो इसको भी हम लोग रियल लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमको एनर्जी के फ्लो की डायरेक्शन को हम लोग मालूम कर पाएँ, इस वजह से इसको हम लोग डायरेक्शनल लॉ भी बोलते हैं, थर्मोडायनेमिक्स सेकंड लॉ को डायरेक्शनल लॉ Of Thermodynamics बोलते हैं। तो आई होप कि आपको Kelvin Planck statement and Clausius statement अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करिए और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching me.